ये साल और अगला साल दोनों ही साल को मिला के हम हमारे अपने horror comedy universe के काफ़ी सारे चर्चे सुनने वाले हैं, क्योंकि ये universe है ही इस तरीके का। ये universe है horror comedy universe, जिसमें अभी तक तीन या फिर चार मूवीज आ चुके हैं, पांचवी अभी अगस्त में आने वाली है और इस universe का नाम है Maddock Supernatural Universe. अब तुम बोलोगे यार मैडॉक क्या है? अब ये मैडॉक मतलब वही कंपनी है, वही प्रोडक्शन कंपनी है जिन्होंने ये सारे मूवीज बनाए हैं, इसलिए नाम दे दिया है Maddock Supernatural Universe. और इन सारे जितने भी सारे मूवीज है उसमें एक एलिमेंट सबसे ज़्यादा कॉमन है, वो है जिस टाइप के ये मूवीज है, और वो है horror comedy. आज के वीडियो में हम देखेंगे कि कितने सारे मूवीज अभी तक इस सारे universe में आ चुके हैं, जो अगली मूवी आने वाली है उसके ऊपर भी बात करेंगे, और इन सारे मूवीज में से क्या क्या कनेक्शन है, क्या क्या कंट्रोवर्सीज है, सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। और फिर उसके बाद में हम अगले साल आने वाले कुछ दो मूवीज के बारे में बात करेंगे जो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, और फिर बाकी के जितने भी सारे मूवीज इसके लिस्ट में है जो अभी आगे आने वाले हैं उनके बारे में भी थोड़ी सी बात कर लेंगे। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले मूवी के साथ जो थी stree, जो आई थी 2018 में। अब stree मूवी ने सारे ये universe को शुरू किया था क्योंकि इसका जो रिव्यूज आए थे मूवी के काफ़ी बढ़िया थे, लेकिन उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ मूवी ने काफ़ी ज़्यादा पैसा कमाया था, मतलब काफ़ी ज़्यादा पैसा कमाया था, तो इसकी वजह से इसका जो पूरा universe है उसकी शुरुआत हो गई। लेकिन यहाँ पे इंटरेस्टिंग बात है एक कैरेक्टर के बारे में, और वो कैरेक्टर है ये जना का कैरेक्टर, इसका नाम है जना, इसको ध्यान में रखो, इसके बारे में हम आगे जाके बात करेंगे। और stree मूवी में बेसिकली हमारे लीड कैरेक्टर्स थे राजकुमार राव और श्रद्धा कपूर। लेकिन अभी stree के अच्छे सक्सेस के बाद आई मूवी, नाम था मूवी का roohi. roohi में हमें फिर से देखने को मिले राजकुमार राव, लेकिन उनके साथ इस बार थी जाह्नवी कपूर। और मूवी को सच में खराब रिव्यूज मिले, मूवी ने बिजनेस भी इतना अच्छा नहीं कमाया, और ऐसा कहा भी जा रहा था कि यहाँ पे जो मेन दोनों मूवीज में, मतलब stree मूवी में और roohi मूवी में, दोनों मूवी में एक जो आदमी था, एक एक्टर कॉमन था, वो था ऑब्वियसली राजकुमार राव। लेकिन यहाँ पे दोनों ही कैरेक्टर जो उन्होंने प्ले किए थे, दोनों ही कैरेक्टर्स अलग अलग थे। तो यहाँ पे कंट्रोवर्सी काइंड ऑफ चीज ऐसी हो गई थी कि जो जो सारे फैंस थे उनका ऐसा मानना था कि ये जो मूवी है तो ये हमारे पूरे सिनेमैटिक universe का पार्ट हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है। लेकिन ज़्यादा करके लोग कह रहे थे कि ये हमारे सिनेमैटिक universe का पार्ट नहीं है, लेकिन कुछ कुछ लोग ऐसे कह रहे थे कि हाँ ये हमारे सिनेमैटिक universe का पार्ट है, लेकिन ये मूवी roohi हमारे जो नॉर्मल universe है हमारे मूवीज का उसमें इंक्लूडेड नहीं है, यानी कि ये कोई पैरेलल या फिर ऑल्टरनेट रियलिटी से ये मूवी का इंसेप्शन हुआ है। अब अगर तुम मुझे पूछो तो देखो जिस तरीके से इस मूवी का बिजनेस वगैरह हुआ था, जिस तरीके से रिव्यूज मिले थे, तो मुझे तो नहीं लगता कि इस मूवी का कोई सीक्वल आएगा या फिर ऐसा कनेक्शन लिंक एस्टेब्लिश करा जाएगा। लेकिन एनीवेज ऐसा समझ लो फिलहाल के लिए तो भी कि roohi मूवी हमारे सिनेमैटिक universe का पार्ट नहीं है। लेकिन अभी बात करते हैं अगली मूवी के बारे में जो है bhediya. bhediya में हमें देखने को मिले वरुण धवन और कृति सेनन। अब bhediya मूवी में एक और कैरेक्टर काफी इंटरेस्टिंग था, वो था जना का कैरेक्टर। फिर से जैसे कि मैंने पहले बोला कि जना के कैरेक्टर को याद रखो, तो अभी ये यहाँ पे आता है। तो अभी यहाँ पे बात ऐसी है कि जना का जो कैरेक्टर है वो जना कैरेक्टर एक्चुअली हमारे जो मेन कैरेक्टर है वरुण धवन, जिसका नाम है भास्कर, जो होता है bhediya, तो उसका होता है कजन। और stree मूवी में जो जो चीज़ें हमारे जना के साथ हुई थी तो उसके चलते उसकी जो मम्मी है उसे वो उसके कज़न के घर पे भेज देती है, जहाँ पे उसकी एंट्री यहाँ पे होती है bhediya मूवी में, जो है प्रॉपर सा एक connection link between Stree movie और bhediya मूवी। लेकिन bhediya मूवी के एंड क्रेडिट सीन में कुछ ऐसा हो गया जिसकी वजह से जो कनेक्शन लिंक थी दोनों मूवीज के बीच में वो और भी ज़्यादा स्ट्रांग हो गई। वो था कि राजकुमार राव और अपार शक्ति खुराना, इन दोनों का ही कैरेक्टर जो stree मूवी में हमने देखे थे, ये दोनों ही रिटर्न करते हैं एंड क्रेडिट सीन में bhediya मूवी के, जहाँ पे वो मिलते हैं bhediya और भास्कर दोनों को। तो ये था एकदम से प्रॉपर उनका कनेक्शन लिंक। लेकिन अभी बात करते हैं अगली मूवी के बारे में जो है munjya। और munjya मूवी फिलहाल थिएटर्स में चली हुई है। मेरे रिकमेंडेशन पे अगर आपने मूवी नहीं देखी है, जाओ देख के आओ, दोस्तों को लेके जाओ, मज़ा आता है मूवी को देखने के लिए। अब मूवी ऐसा नहीं है कि हॉरर, मतलब ये सारे मूवीज़ horror comedy है, लेकिन ये मूवी सबसे लीस्ट हॉरर एलिमेंट पे प्ले करती है। इस मूवी में ज़्यादा करके कॉमेडी ही है, हॉरर काफ़ी कम है, लेकिन मज़ा आता है मूवी को देखने के लिए। लेकिन अभी इस मूवी के भी एंड में जाके कुछ ऐसी चीज़ें होते हैं जो इसे bhediya मूवी के साथ कनेक्ट करते हैं, और वो है हमारा जो भास्कर कैरेक्टर है, bhediya का कैरेक्टर है, वो हमें दिखाई देता है अलॉन्ग साइड जना, यानी कि जो कज़न प्ले कर रहा है, जो stree और bhediya मूवी के बीच में कनेक्शन लिंक था। तो ये कैरेक्टर यहाँ पे फिर से अपीयर करता है इस मूवी के एंड क्रेडिट सीन में, और फिर पूरी तरीके से एस्टेब्लिश कर देता है कि Munjya movie is also a part of this Maddock Supernatural Universe. लेकिन अब बात करेंगे stree 2 मूवी के बारे में जो अभी 15 अगस्त को आने वाली है। And I can say this with absolute surety कि stree 2 सबसे ज़्यादा पैसा कमाएगी अगर मूवी थोड़ी सी भी अच्छी निकलती है, जो मुझे तो काफ़ी भरोसा है कि अच्छी निकलने ही वाली है, क्योंकि इस मूवी की जो फैन फॉलोइंग है 2018 से वो काफ़ी बढ़िया है। और इस मूवी में ऐसा भी कहा जा रहा है कि वरुण धवन का एक कैमियो भी हो सकता है, यानी कि वरुण धवन जो bhediya थे उनका कैमियो यहाँ पे हो सकता है। अब यहाँ पे काफ़ी सारे अलग अलग पॉसिबिलिटीज़ निकल के आती है अगर आप सोचो तो। हाँ, जिस तरीके से bhediya 2 के एंड में जो कनेक्शन लिंक एस्टेब्लिश किया गया था, तो उसके चलते वरुण धवन का एक छोटा बहुत रोल हो सकता है, कुछ 5 से 10 मिनट का इस मूवी में, लेकिन जो पूरे मूवी के जो आउटकम है उसको अफेक्ट नहीं करेगा मेजरली। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि उन्होंने सच में इस कैमियो को सीरियसली लिया, यानी कि वरुण धवन का जो bhediya कैरेक्टर है उसका काफ़ी बड़ा रोल होगा मूवी के आउटकम में, ऐसा भी वो कर सकता है। या फिर जो तीसरी पॉसिबिलिटी है, जो शायद से मोस्ट लाइकली पॉसिबिलिटी है, वो है कि stree 2 मूवी के फिर से पोस्ट क्रेडिट सीन में वरुण धवन के कैरेक्टर को डाल दिया जाए और फिर से एक यू नो टीज करे कि यार हाँ ठीक है, हम सारे universe में एक ही सारे universe में है, लेकिन अभी तक वो एक बड़ी ग्रैंड एवेंजर्स टाइप मूवी सारे मतलब सारे के सारे कैरेक्टर साथ में आ रहे हैं, वैसी मूवी दिखने में हमें वैसे भी थोड़ा टाइम है। लेकिन stree 2 मूवी का टीजर कल ही शाम को आया और उसका मैं एक ब्रेकडाउन करने की कोशिश करी है, पूरे टीजर को एक्सप्लेन करने की कोशिश करी है, उसको आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। डेफिनेटली जाके चेकआउट करना, आपको वीडियो अच्छा लगेगा। लेकिन अभी अब तक तो हमने बात कर ली कि कौन से कौन से मूवीज रिलीज हो गए और stree 2 के बारे में बात कर ली जो अभी अगस्त में रिलीज होने वाली है। लेकिन अब बात करते हैं 2025 में कौन से मूवीज आने वाले हैं इस universe के और कौन से कौन से मूवीज लिस्टेड है इस पूरे universe के आगे जाने के बाद। तो देखो यार, विकीपीडिया के हिसाब से तो भी इतने सारे मूवीज है, लेकिन मैं तुम्हें बोल सकता हूँ कि इतना भी ज़्यादा भरोसा मत रखना विकीपीडिया पे। लेकिन मैं तुम्हें इतना कह सकता हूँ कि हाँ, bhediya 2 डेफिनेटली आएगी, फिर उसके बाद munjya 2 भी है, वो भी डेफिनेटली आनी ही चाहिए क्योंकि जिस तरीके का बिजनेस उसने किया है तो डेफिनेटली वो आएगी ही। यानी कि जो भी सारे सीक्वल सीक्वल मूवीज है, यानी कि bhediya की bhediya 2, फिर munjya की munjya 2, वो तो डेफिनेटली आएंगे। लेकिन उसके बाद ये जो सबसे ऊपर वाली मूवी है वैम्पायर्स ऑफ विजयनगर, ये भी 2025 में आने वाली है और इसके बारे में तो हमें रिसेंटली एक बड़ी न्यूज़ पता चली है। तो रिसेंटली पिंक विला का एक आर्टिकल था, उसमें हमें ऐसा पता चला कि इसमें आयुष्मान खुराना होने वाले हैं और उनके साथ आने वाली है रश्मिका मंदाना। और ये मूवी फिलहाल तो राइटिंग स्टेज में है और वह ऐसा एम कर रहे हैं कि मूवी की जो डेवलपमेंट है यानी कि मूवी की जो प्रोडक्शन है, शूटिंग है, वो शुरू कर दी जाए इस साल के नवंबर से, यानी कि 2025 में इस मूवी को मोस्ट लाइकली हम देख ही सकते हैं। तो यानी कि 2025 में हमें ये वैम्पायर्स ऑफ विजयनगर ये देखने को मिल जाएगी और उसके साथ ही साथ bhediya 2 भी देखने को मिल जाएगी। यानी कि अगर तुम सोचो कि 2024 में दो मूवीज़ आ गए, 2025 में भी दो मूवीज़ आ गए और एज्यूम ही करके चलेंगे कि यार ये दोनों मूवीज़ भी अच्छे होने ही वाले हैं, तो अब सोचो कि 2024-25 कितने सारे बातें हम सुनेंगे इस universe के बारे में। और प्लीज़ जाके ये वीडियो चेकआउट कर लेना जो है टीजर ब्रेकडाउन stree 2 का, और मैंने अपकमिंग कल्कि मूवी के बारे में काफ़ी इंटेंसली बातें करी है इस वाले प्लेलिस्ट में, कुछ 10 से 11 वीडियो जिसमें अपलोड करके रखी है, देख लेना। और मिर्ज़ापुर 2 भी आने वाला है 5 तारीख को, तो उसका भी ट्रेलर टीजर सबको हमने ब्रेकडाउन किया है, उसका लिंक आपको यहाँ पे नीचे देखने को मिल जाएगा। प्लीज़ सारे वीडियो को चेकआउट कर लेना। And as always thank you so much for watching, thank you.